Hello everyone, welcome back to MLT journey. I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो आपकी एक न्यू रिक्वायरमेंट नोटिस है और आपकी इसकी पोस्टिंग जो रहेगी उत्तर प्रदेश के बनारसी में रहेगी। इंटरव्यू बेस्ड वैकेंसी है, तो इसकी कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं जाएगी, ना ही आपको इसके लिए कोई एप्लीकेशन फार्म भरना होगा। तो हम पूरी प्रोसेस के बारे में पढ़ेंगे, कौन कौन सी पोजीशन है, DENTAL TECHNICIAN की पोजीशन है, TECHNICIAN RADIODIAGNOSIS की पोजीशन है, LAB TECHNICIAN कैंसर साइटोजेनेटिक्स में आपकी पोजीशन अवेलेबल है। टोटल यहाँ पे तीन अलग अलग पोस्ट निकली हैं, कहाँ से निकली हैं, क्या सैलरी मिलेगी, इन सब के बारे में मैं अभी बात करूँगा। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए जुड़े हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम ऐसी गवर्नमेंट जॉब्स और कॉन्ट्रैक्ट बेस की जितनी भी वैकेंसी अगर सिंगल भी निकलती है उसको बताने की पूरी से पूरी कोशिश करते हैं, प्लस आपको हम पीडीएफ भी प्रोवाइड करवाते हैं। आपका ये नोटिस एक अगस्त 2024 के लिए रिलीज हुआ था और आज तीन अगस्त है, तो दो दिन ही हुए हैं इसे। कहाँ से? Mahamana Pandit Madan Mohan Malviya cancer centre and Homi Bhabha cancer hospital की तरफ से। आप देख सकते हैं डिपार्टमेंट आपका लगेगा atomic energy government of India, और यहाँ पर पिन कोड भी आपको बता रखा है बाईस सौ पाँच है, ये वाराणसी उत्तर प्रदेश से वैकेंसी है। और यहाँ पर दिया हुआ है मानव संसाधन विकास विभाग, H R D department short में बोल सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट आपको इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर होगा, क्योंकि इसका जो भी रिजल्ट वगैरह अगर ऑनलाइन आता है तो आपको इस एडवर्टाइजमेंट नंबर ज़रूर लिखा हुआ मिलेगा। इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर है O S B A R Varanasi, short में बोल सकते हैं, ठीक है, दो हज़ार चौबीस जीरो अठारह। इंटरव्यू बेस्ड वैकेंसी है, तो इंटरव्यू कब तक आप जा सकते हैं, नौ बजे से दस बजे के बीच में आप जा सकते हैं। मॉर्निंग में कॉन्ट्रैक्टल पोस्ट है, ये थ्रू थर्ड पार्टी के थ्रू ये वैकेंसी निकली है। कहाँ आपको जाना होगा और आपको डेट तो यहाँ पे दी हुई है पोस्ट के आगे, तो आपको जाना होगा, वेन्यू दे रखा है कि महामाना पंडित मदन मोहन मालवीय कैंसर सेंटर में आपको जाना है, जो कि सुंदर बगिया B H U campus Varanasi Uttar Pradesh में स्थित है और बाईस सौ पाँच इसका पिन कोड रहेगा। फ़ोन नंबर भी आपके लिए प्रोवाइड है। इसके बाद देख लीजिए अगर आपको जाना है तो क्या-क्या लेके जाना होगा। तो अगर आप इंटरेस्टेड होंगे, जो यहाँ पर qualification, age limit, salary, post बता रखी है, पोस्ट के नाम वगैरह, तो इंटरेस्टेड एंड एलिजिबल जो कैंडिडेट होगा are required to carry biodata, recent passport size photograph. तो आपका जल्दी का अपडेटेड रिज्यूम होना चाहिए आपके पास, पासपोर्ट साइज आपके पास फोटोग्राफ होने चाहिए अपने, और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, और PAN card, Aadhaar card, experience certificate हो गए, एजुकेशन सर्टिफिकेट्स हो गए, and one set of self attested copies of all certificate on given dates of attending the requirement process. तो ये जो वैकेंसी है पहले मैं क्लियर कर देता हूँ आपकी ये वैकेंसी रहेगी number one point central level की आपकी ये पोजीशन रहेगी, ठीक है। और अभी मैं आपको बताऊंगा क्या क्या लेके जाना है, फिर से बता दूंगा आपको लास्ट में वन बाई वन। पहले मैं पोस्ट बता देता हूँ कि आपके लिए हेल्पफुल है नहीं है, कौन कौन इसमें एलिजिबल है। तो DENTAL TECHNICIAN की बात करूँ, इसमें बीएससी अगर आपके पास है from recognised university with minimum पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए एंड सर्टिफिकेट है आपके पास या diploma in dental mechanic course है डेंटल कॉलेज से, तब भी अप्लाई कर सकते हैं, जा सकते हैं, इंटरव्यू अटेंड कर सकते हैं। Institute recognise by the dental council of India along with one year experience होना चाहिए। अब यहाँ पर उन्होंने बताया बीएससी होनी चाहिए और अगर आपके पास कोई सर्टिफिकेट है डेंटल से रिलेटेड या डिप्लोमा मैकेनिक करे हुए हैं आप डेंटल वाला और एक साल का आपके पास एक्सपीरियंस है, तब आप इसमें एलिजिबल हैं। Candidate should be registered under any state dental council और dental council of India Delhi. तो आप किसी भी स्टेट काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन ज़रूरी है। मैक्सिमम इसमें अपर एज है तीस साल। सैलरी इसमें आपको मिलेगी बाईस हज़ार चार सौ बारह रुपये और इसमें एक ही पोस्ट आपकी अवेलेबल है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं और अगर आप एलिजिबल हैं तो आप जा सकते हैं सात अगस्त दो हज़ार चौबीस को डायरेक्ट इंटरव्यू देने। ठीक है, मॉर्निंग में नौ बजे से दस के बीच में आपको पहुंचना है, जो मैंने अभी आपको एड्रेस बताया था। क्या क्या लेके जाना है एक बार मैं और रिपीट कर दूंगा लास्ट में। सेकंड है TECHNICIAN RADIODIAGNOSIS की वैकेंसी है। इसमें आपका बीएससी रेडियोलॉजिकल इमेजिंग टेक्नोलॉजी है आपके पास, ये पर और पचास परसेंट मार्क्स के साथ या वन ईयर इंटर्नशिप आपकी कंप्लीट है। इसके बाद experience from a large hospital with experience in CT and MRI का है अगर आपके पास, तो आप जा सकते हैं इंटरव्यू में। इसके अलावा आपका बीएससी है, बी फार्मेसी है, बैचलर ऑफ फार्मेसी पचास परसेंट मार्क्स के साथ में, और two year diploma in medical imaging technology from state board of technical education और एनी इक्विवेलेंट रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड। तो इसके अलावा कोई सेम कोर्स आया आपके पास university with one year experience, one year internship experience from a large hospital with experience in CT and MRI का है, तब आप जा सकते हैं। Candidate with interventional radiological experience would be performance, तो परफॉर्मेंस सबसे ज़्यादा उन्हीं कैंडिडेट को मिलेगी जो यहाँ पर एक लाइन दी हुई है इंटरवेंशनल रेडियोलॉजिकल एक्सपीरियंस जिसके पास होगा। मैक्सिमम इसमें भी एज तीस साल है। एज रिलैक्सेशन में भी ऑफर्ड भी to deserving and meritorious candidate को मिलेगा यहाँ पर। सैलरी इसमें बाईस हज़ार चार सौ बारह रुपये रहेगी। चार पोस्ट अवेलेबल हैं इसमें और इसमें नौ अगस्त को आपका इंटरव्यू है। इसके बाद देख लीजिए LAB TECHNICIAN कैंसर साइटोजेनेटिक्स की वैकेंसी है। इसमें टेन प्लस टू साइंस है आपके पास, सर्टिफिकेट कोर्स है आपके पास सिक्स मंथ का या वन ईयर का diploma in medical laboratory technology है from a reputed institute with one year experience in relevant field से आपके पास, तो आप जा सकते हैं। इसमें सत्ताईस साल अपर एज है और बाईस हज़ार चार सौ बारह इसमें सैलरी रहेगी। एक पोस्ट आपकी इसमें अवेलेबल है। यहाँ पर दे रखा है कि आपकी अपॉइंटमेंट ये कब तक रहेगी, तो appointment in tele for a period of six month आपकी रहेगी। एक्सटर्नल if required, अगर रिक्वायर्ड होगी तो ये एक्सटर्नल हो सकती है। एक लाइन और दी गई है यहाँ पे, for requirement related queries the candidate may contact to requirement cell M P M M C Varanasi over email I D यहाँ पर दे रखी है requirement at the rate M P M M C T M C dot government dot in. तो टी एम सी की तरफ से ये वैकेंसी आपकी निकलती रहती है। अगर आप एलिजिबल हुए हैं जो मैंने अभी आपको क्वालिफिकेशन बताई थी। तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको अपडेटेड अपना सीवी निकलवाना होगा, साथ ही में आपको इसके साथ में पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ हो गए आपके, आपके जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हो गए, जैसे कि टेंथ की मार्कशीट होगी, ट्वेल्थ की मार्कशीट होगी और आपकी प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन होगी, जैसे बी आर आई टी अगर मांगा है तो, ठीक है, डेंटल का कोई सर्टिफिकेट मांगा है या एम एल टी मांगा है, तो ये सब ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स होने चाहिए। प्लस इन सब का एक वन सेट आपके पास होना चाहिए, ठीक है, फोटो कॉपी वगैरह होनी चाहिए इसकी, सेल्फ असिस्टेड हर पेज पर साइन आपके होने चाहिए, तभी आप जाएँ। प्लस आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट हो गया, निवास प्रमाण पत्र हो गया, तो ये सब तो आप लेके जाएंगे ही जाएंगे। बाकी ये जो पीडीएफ है मैं अपने TELEGRAM ग्रुप पे आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, डायरेक्ट आपको जाना है, इस पर कोई भी आपको एप्लीकेशन फार्म नहीं भरना है। जो डेट दी गई है आप उस डेट को जा सकते हैं, मॉर्निंग से नौ बजे से दस बजे के बीच में। यहाँ पर एड्रेस दिया हुआ है, ठीक है, एड्रेस आप आराम से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। THANK YOU.